हलो दोस्तों इस यूटूब जेनल में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे एकता में ताकत होती है या नहीं और आज की कहानी है सेर और तीन बेल तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं एक बार की बात है तीन बेल अपस में अच्छे दोस्त थे वे साथ मिलकर गास चलने जाते और बिना किसी रागद्वेश के हर चीज अपस में बांटते थे एक सेर काफी दिनों से उन तीनों के पीछे पड़ा था लेकिन वह जानता था जब तक ये तीनों एक जुट है तब तक वह उनका कुछ नहीं बिगाड सकता सेर ने उन तीनों को एक दूसरे से अलग करने की चाल चली उसने बेलों के बारे में अफवाएं उड़ाने सुरू कर दी जुटी जुटी बाते सुन सुन कर उन तीनों के बीच में गलत फहमी पैदा हो गई और वो दिरे दिरे एक दूसरे से जनने लगे आखिरकार एक दिन उन में जगडा हो ही गया और वे तिनों ही अलग-अलग रहने लग गए सेर के लिए यह बहुत ही अच्छा अवसर था और उसने उस अवसर का बरपूर लाब उठाया और एक-एक करके तिनों को उसने मार डाला और तिनों को ही खा गया इसलिए तो कहा गया है एकता में ही सकती होती है इस कहानी से हमें सीख मिलती है हमें एक चुटो कर रहना चाहिए और किसी की भी बातों में ना आकर अपने लोगों को दोसी नहीं ठहराना चाहिए और अपने ही लोगों पर विश्वास करना चाहिए ना कि दूसरों पर विश्वास करें सो आपको कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए धन्यवाद